नमस्कार। आज की इस वीडियो में हमारा विषय है संतान रेखाएँ। हर व्यक्ति अपने संतान के बारे में जानना चाहता है। बहुत से माता-पिता इस बात को लेकर चिंतित हैं कि उन्हें संतान होगी या नहीं होगी, और यदि होगी तो कब होगी, उसमें कितना समय लगेगा, उसमें क्या संभावनाएँ हैं कि संतान होने की संभावना है भी या नहीं है। और जो हमारे palmistry को जो सीख रहे हैं, जो लोग जो लोग हस्तरेखा के ज्ञान को अर्जन करना चाहते हैं, केवल जिज्ञासा के उद्देश्य से ही जानना चाहते हैं, उन लोगों को ये जिज्ञासा है कि संतान की रेखा असल में होती कौन सी है। तो आइए इसके बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहली बात तो संतान को लेकर एक विषयगत बात यह है कि संतान को लेकर दो स्थान हमारे विद्वानों ने अलग-अलग मत के अनुसार दिए हैं। कुछ लोग तो ये मानते हैं कि विवाह के ऊपर, विवाह जो रेखा होती है, विवाह रेखा के ऊपर बहुत महीन खड़ी जो रेखाएँ होती हैं, ये संतान की रेखाएँ होती हैं। जबकि कुछ विद्वानों का मानना यह है कि यहां से जो अंगूठे के नीचे से निकलकर जो रेखा आती है शुक्र पर्वत की ओर, ये रेखाएँ जो हैं ये संतान की रेखाएँ होती हैं। अब यहां काफी विद्वान तो इसे संतान की रेखा मानते हैं, जबकि काफी विद्वान इसे संतान की रेखा मानते हैं। अभी एक पांडुलिपि, हाथ की एक शिला पर पांडुलिपि, हाथ की चिन्ह जो है वो हस्तरेखा का चिन्ह जो है एक प्राचीन शिलालेख पर पाया गया। ये शिलालेख मारवाड़ी भाषा में शायद लिखा गया है और लगभग एक हजार वर्ष पुराना है। कुछ विद्वान इसे 800 वर्ष, वैज्ञानिक रूप से इसे 800 वर्ष का प्रमाण मिला है कि 800 वर्ष कम से कम पुराना है, उससे अधिक पुराना हो सकता है क्योंकि उस पर जो सिंह के निशान बने हैं, प्राचीन समय में शेर के निशान में शेर के मुंह के स्थान पर हाथी की सूंड लगाई गई है कुछ स्थानों पर। ये बहुत पहले ऐसा किया जाता था, शेर को बहुत कलात्मक तरीके से बनाया जाता था जिसमें शेर के मुंह जो था उसमें हाथी की सूंड लगा देते थे, तो वैसा आपको शेर उसमें दिखाई दे रहा है शिलालेख में। तो ऐसी स्थिति में उसके और अधिक प्राचीन होने की भी संभावना है। किंतु उस समय क्या विद्वानों का मत है, उस समय विद्वानों ने इस रेखा को भाई बहनों की रेखा कहा है। तो वहाँ ये मत सहमत नहीं हो रहा कि ये संतान की रेखा हो सकती है, ये भाई बहन की रेखा ही मानी जाती है। अब अनुभव में हमने क्या पाया है कि इन रेखाओं का संतान रेखाओं से संबंध नहीं मिल पा रहा है। यानी कि जब भी हम इनसे संख्याएँ जानने की कोशिश करते हैं या संतान होगी या नहीं होगी, अधिकतर उन हथेलियों में भी ये रेखाएँ हैं जिन्हें कोई संतान नहीं हुई है।
तो ये रेखाएँ हम भाई बहन की रेखा अगर मान लें तो शायद बेहतर है बजाय कि संतान रेखा होने के। हालाँकि ये अभी बहुत शोध का विषय है, क्योंकि इसके बारे में अभी अधिकतर विद्वान ठीक-ठीक से हाथ में इसे देखकर भाई बहन को भी नहीं बता पा रहे हैं। तो वर्तमान रूप से मैं अभी तक इस पर लेकर आश्वस्त नहीं हूं कि ये रेखाएँ क्या दर्शा रही हैं। और हस्तरेखा में क्योंकि आ, कुछ प्राचीन दुर्घटनाएँ जो हमारे सांस्कृतिक रूप से हुई हैं, हम पर जो आक्रमण हमले हुए हैं और उस दौरान बहुत से वैशेषिक ग्रंथ नष्ट कर दिए गए हैं और ऐसे सामुद्रिक शास्त्र का बहुत बड़ा हिस्सा उस हमलों में नष्ट हुआ है, तो इसलिए हम ये मानेंगे कि अभी इस पर नए सिरे से शोध की आवश्यकता है। तो शोध जारी है, कुछ मैं कर रहा हूं, कुछ आप करिए, तो हम नई चीज़ें खोज लेंगे और ज्ञान को जो आपको उपलब्ध हो जाए, जो आप जान लें, उसे बांटें, क्योंकि बांटने से ज्ञान बढ़ता है। अगर हम बात करते हैं संतान रेखा, अब संतान रेखा को माना जाता है कि विवाह रेखा के ऊपर जो खड़ी रेखाएँ हैं ये संतान रेखा, इससे अधिकतर लोग सहमत हैं। अधिकतर विद्वानों का यही मत है कि यही रेखाएँ संतान रेखाएँ। सबसे पहले तो आप ये निर्णय कर लें कि यहाँ रेखाएँ कौन सी विवाह रेखा है। यदि एक या एक से अधिक विवाह रेखा है तो आप ये निश्चित करें कि सबसे पहले विवाह रेखा कौन सी है। विवाह रेखा को निश्चित करने के लिए आपको यहाँ ये देखना होगा कि ये जो है, ये जो रेखाएँ हैं, इन रेखाओं में से कौन सी रेखा स्पष्ट और अधिक लंबी है, सबसे पहली बात तो। दूसरी बात, व्यक्ति से आप पता कर सकते हैं कि उसकी आयु किस आयु में विवाह हुआ है। यदि आप उससे पूछ लेते हैं कि उसका किस आयु में विवाह हुआ है, तो उस आयु के संबंध में देखिए कौन सी रेखा है। यदि एक व्यक्ति कहता है कि 28 वर्ष में उसका विवाह हुआ, अब ये रेखा तो 28 में बैठेगी, ये रेखा 28 से पहले बैठ रही है, ये रेखा बहुत पहले बैठ रही है, बहुत पहले बैठ रही है, तो ये उसके संबंधों की रेखा हो सकती है, अफेक्शन आकर्षण की रेखा हो सकती है, किसी से लगाव की रेखा हो सकती है, किसी मित्रता की रेखा हो सकती है, किसी शिष्य की या गुरु की रेखा हो सकती है, किंतु किसी भी स्थिति में विवाह रेखाएँ नहीं हो सकती फिर ये। तो अब ऐसी स्थिति में ये अगर विवाह रेखा है तो हमें विवाह रेखा में संतान के संबंध में क्या देखना है, तो मैं इसे बड़ा करके आपको दिखाता हूं कि अगर ये रेखा एक हथेली के बाहर की ओर से एक रेखा आती हुई इस तरह से अंदर की ओर प्रवेश कर रही है, तर्जनी उंगली के ठीक नीचे के स्थान पर, बुध पर्वत पर। अब इस रेखा के ऊपर खड़ी रेखाएँ और अब एक विवाह रेखा हम मान लेते हैं, तो इस विवाह रेखा के ऊपर एक खड़ी रेखा दो तरह की हो सकती है, एक बहुत पतली और थोड़ी सी अस्पष्ट रेखा।
और एक बहुत मोटी और गहरी रेखा। अब विद्वानों का मत है कि जो पतली रेखा होती है ये कन्या संतान का सूचक होती है, जबकि जो मोटी रेखा होती है ये नर संतान यानी कि पुरुष संतान का सूचक होती है। तो जितनी आपकी पतली महीन रेखाएं हैं उतनी रेखाएं कन्या संतान, और जो स्पष्ट रेखाएं हैं वो ये अस्पष्ट रेखाएं पुत्री और स्पष्ट रेखा पुत्र का संकेत मानी गई हैं। इसके बारे में अब कौन सी संतान किस क्रम में होगी, इसके लिए आपको हथेली के इस ओर से काउंट करना है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो यहां सबसे पहली संतान, फिर उससे अगली, फिर उससे अगली दिखाई देगी। ये ऊपर की ओर जाती हुई स्पष्ट रेखाएं होंगी। अगर कोई रेखा नीचे से निकलकर ऊपर जा रही है तो ये रेखा संतान रेखा नहीं मानी जाएगी। ये विवाह रेखा को काटती हुई रेखा है जो वैवाहिक अड़चने पैदा करेगी, समस्याएं पैदा करेगी, विवादास्पद स्थिति पैदा करेगी, किंतु संतान के संबंध में ये रेखा ज्ञात नहीं होगी, यानी कि इसको संतान से जोड़कर नहीं देखा जाना चाहिए। तो ये संतान के संबंध में रेखा। तो अब संतान के संबंध में एक तो बात हमें यही देख लेनी है कि इस तरह से हम देख सकते हैं। दूसरा हमने बताया था, मैंने जब आपको अंगूठे के बारे में बताया था तो अंगूठे पर द्वीप चिन्ह का होना जो है वो संतान उत्पादकता की स्थिति को दिखाता है, और ऐसा ये भी बताता है कि वो संतान होंगी उस व्यक्ति को, और संतान का क्रम जो है कितनी संतान होंगी वो द्वीप की संख्या से जाना जा सकता है। तो ऐसे में आप अंगूठे का द्वीप देख सकते हैं। इसके लिए मैंने स्पेशली एक वीडियो बनाई है, यदि आपको वो वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ हस्तरेखा की प्लेलिस्ट में जाकर आप वहाँ देख सकते हैं। ये आपको संकेत वहाँ यवचिन्ह के मैंने वहाँ विस्तार से बताए। अब दूसरी बात, हमें जब हम संतान की बात करें तो हमें शुक्र को देखना है। शुक्र संतान उत्पादक स्थिति की बात है। रेखाएं तब महत्वपूर्ण होंगी जब संतान जन्म लेगा, और संतान जन्म तब लेगी जब जनन की क्षमता व्यक्ति के अंदर होगी। तो जनन की क्षमता जानने के लिए शुक्र को देखिए, यदि शुक्र बहुत दबा हुआ है तो यह संतान की क्षमताओं को कम करता है, संतान जन्म के संबंधित समस्याओं को दिखाता है। और यदि आपको दिखाई दे कि स्वास्थ्य रेखा जो है वो आपको दिखाई दे कि बहुत खराब है, बहुत असामान्य स्थिति में है, तो संतान होने में समस्याएं अधिक होती हैं। ऐसी स्त्रियों को यूट्रस संबंधित समस्याएं ऐसी स्त्रियों को हो सकती हैं, लेकिन विशेष रूप से शुक्र का बहुत महत्व इस मामले में रहता है। तो ये जो हमने बात की ये थी संतान के बारे में। इसी कड़ी में हम अगली वीडियो में आपको अगली विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि भविष्य में आने वाली वीडियो तभी आपको पता चल पाएंगी। दूसरा, अगर आपकी कोई शंका है, कोई इसके बारे में समाधान शंका है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।